क्लींजिंग के बाद क्या Toner लगाना ज़रूरी है? हे गाइस, आज मैं आपको बताने वाली हूँ मेरा पर्सनल फेवरेट Toner जो मैं घर पर ही बनाती हूँ। So let's see how I make toner at home.
So toner बनाने के लिए you will need one glass of mineral water and two green tea bags. हमने जो एक ग्लास मिनरल वाटर लिया है उसमें दो ग्रीन टी बैग से ग्रीन टी निकाल कर पानी में डाल देंगे। एंड गाइस, अगर आपको एक्ने पिंपल्स की प्रॉब्लम है तो आप इसके साथ आठ से दस मिंट पुदीने की लीव्स भी ऐड कर सकते हैं।
एंड गाइस, पानी को हमें तब तक पकाना है जब तक एक ग्लास पानी आधा ग्लास ना हो जाए, तब तक हमें पानी पकाना है। जब पानी आधा ग्लास हो जाएगा तब उसके बाद हम इसे ठंडा होने के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे। सो, पानी ठंडा हो चुका है एंड इसमें ग्रीन टी के सारे बेनिफिट्स आ चुके हैं। अब हम इसे छान लेंगे।
देन इसके बाद आपको ऐड करना है लगभग हाफ कप रोज़ वाटर। ये उनके लिए अच्छा जो डायरेक्ट रोज़ वाटर अपने फेस पे अप्लाई नहीं करते हैं, तो आप ग्रीन टी के साथ मिक्स करके रोज़ वाटर अप्लाई कर सकते हैं। रोज़ वाटर में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ होती हैं, ये आपकी स्किन इरिटेशन को ठीक करने में हेल्प करता है।
अब हम ऐड करेंगे हाफ लेमन। आप सब जानते हैं लेमन विटामिन सी से भरपूर होता है एंड विटामिन सी हमारी स्किन के लिए कितना अच्छा होता है।
सो लास्ट में हम ऐड करेंगे एलोवेरा जेल। आप घर वाला भी एलोवेरा जेल ऐड कर सकते हैं। मैं ऑलरेडी इस पर वीडियो बना चुकी हूँ, लिंक आई बटन में दे दूँगी, आप वहाँ से जाके चेक कर सकते हैं।
अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके एक स्प्रे बॉटल में रख सकते हैं फॉर इजी यूज़। अगर स्प्रे बॉटल नहीं है तो आप किसी भी बॉटल में रख सकते हैं एंड इसे आप दिन में दो से तीन बार यूज़ कर सकते हैं।
एंड गाइज, इस Toner को आपको फ्रिज में रखना होगा फॉर रिफ्रेशिंग। इस Toner को आप एक मंथ तक आराम से यूज़ कर सकते हैं।
सो गाइज़, इस Toner को आपको आफ्टर फेस वॉश यूज़ करना है। इसमें लेमन है, लेमन में विटामिन सी होता है एंड विटामिन सी स्किन के कोलेजन को बढ़ाता है, आपके कॉम्प्लेक्शन को भी ब्राइटन अप करता है, डैमेज स्किन को रिपेयर करता है। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं।